सब्सक्राइब करें ArchiTech and Knowledge channel को और बेल बटन जरूर दबा दें, क्योंकि मैं आपके लिए इस चैनल पे आर्किटेक्चर से रिलेटेड हर तरह की वीडियो लाता रहता हूं।
हेलो दोस्तों, नमस्कार। मेरा नाम अमन सिंह है और आज मैं आपसे बात करने वाला हूँ डोर फ्रेम के बारे में। और डोर फ्रेम के साथ आपको कुछ ट्रिक्स हैं। ट्रिक्स क्या है, जो चीज़ होती है नेचुरली और जो चीज़ लोग करते हैं उनको देख के मैं भी सीखता हूँ। और वो चीज़ आपसे शेयर कर रहा हूँ कि आप भी ये चीज़ ध्यान रखें अगर आपके उधर नहीं करते हैं लोग तो। मैं खासकर फ्रेम के बारे में ये नहीं बताऊँगा फ्रेम कैसे बनता है, वो तो सब आप जानते ही होंगे, कारपेंटर लोग बनाते हैं। मैं खाली ग्राउंड फ्लोर की बात कर रहा हूँ, जहाँ पे आप डोर की चौखटें रखते हैं या फिर लगाते हैं, तो उस टाइम क्या चीज़ ध्यान रखें आपको कि दीमक आपकी फ्रेम में या फिर आपके दरवाजे के चौखट में या फिर फ्रेम में ना लगे। तो देखिए, कुछ ट्रिक्स हैं, कुछ ट्रीटमेंट हैं जो आपको करने होते हैं कि आपकी जो मैंने pcc की वीडियो पिछली वीडियो में बताया था कि pcc वाली वीडियो जो सेकंड वाली वीडियो मेरी थी उसमें मैं बताया था कि किस तरह से आपको क्या ट्रीटमेंट करने हैं ग्राउंड फ्लोर में, ठीक है, कि कैसे आपको pcc डालनी है और फिर क्या क्या चीज़ आपको करनी है, ठीक है। लेकिन इस वीडियो में मैं आपको ये बता रहा हूँ कि आपको वो तो एक अलग पार्ट हो गया, वो तो आपकी पूरे फ्लोरिंग का हो गया। लेकिन इन केस हो सकता है शायद आप जहाँ पे फ्रेम लगाते हो, क्योंकि जो डोर फ्रेम होता है अधिकतर देखिए जो भी कॉलम बीम वाले स्ट्रक्चर वाले घर होते हैं तो वहाँ पे आपके प्लिंथ बीम के ऊपर ही फ्रेम डोर फ्रेम रखा जाता है। तो इस कंडीशन में क्या होता है कि डोर फ्रेम जो लोग रखते हैं तो वो सीधे प्लिंथ बीम के ऊपर रख दिया उन्होंने। अब क्या कहीं से दीमक कोई आ गई हल्की सी नीचे से ऊपर, और वो पूरी डोर के बैक साइड पे जो आपको दिखती नहीं, जो दीवार से अटैच होती है, ये मान लो वॉल है आपकी और ये डोर फ्रेम है, तो इसके बैक पे आराम से दीमक ऊपर तक चढ़ जाती है। और फिर वो डोर के फ्रेम के कॉर्नर से ऊपर दीवारों में होते हुए देखा होगा आपने, अधिकतर लोगों ने देखा भी होगा, मिट्टी का हल्का सा देखिए दिखता है स्पॉट आपको ऊपर। तो डोर के फ्रेम के बैक से वो दीमक ऊपर तक आती है। तो क्या करें फ्रेम में ऐसा कि दीमक आपके फ्रेम में भी ना लगे। तो देखिए, सबसे पहले एक ट्रीटमेंट है कि जब आपके फ्रेम बनते हैं, जब डोर आपका बन जाए तो उसके बैक साइड पे क्या करें, एक तो जो दीमक ट्रीटमेंट का ऑयल होता है वो ले लें, ठीक है। उसके बाद आप ब्लैक पेंट या फिर कोई भी पेंट आपके पास हो वो पेंट डाल के उस तेल को जो है उस पेंट में डाल के मिक्स करके उसका एक लेप कर दें ब्रश से पीछे बैक साइड पे, जैसा कि आपको इमेज में दिख रहा है ये डोर फ्रेम है, इसके देखिए बैक साइड में जो ब्लैक वाला पेंट है, इस ब्लैक पेंट में साथ में तेल डाल के उसको मिक्स करके तब ब्रश से इसको जो है पेंट किया गया है। तो इससे क्या होता है, एक तो लकड़ी को जो है लकड़ी है उसको प्रोटेक्शन मिल जाती है मॉइस्चर से और सब चीज़ों से, और प्लस थोड़ा सा ट्रीटमेंट हो जाता है दीमक का।
अब जब ये सूख जाए और जब ये लगाने की कंडीशन हो, जब आप इसको जो है जैसे इमेज में देखना कि इसको आप जो है लगा के खड़ा करने के बाद अब ब्रिक वर्क करना है साइड साइड में, तो उस टाइम क्या करें, जब आप खड़ा करते हैं ना डोर को, तो डोर को खड़ा करने से पहले आप वहाँ पे देखिए उसको जो प्लिंथ बीम आपकी वहाँ पे पहले सफाई कर लें और दीमक का जो है हल्का सा तेल डाल दें वहाँ पे। और क्या काम करें, डोर हल्का सा रेत का जो है एक आप रेत थोड़ा सा लें और रेत जो है उस फ्रेम के चारों तरफ डाल दें। रेत डालने से क्या, मैंने बताया था रेत डालने से दीमक रेत से क्रॉस नहीं होती है। तो रेत डालने से ये प्रॉफिट होता है कि दीमक आपकी मोस्टली 99% कि उस फ्रेम पे जल्दी आएगी नहीं। इनकेस थोड़ा बहुत हो गया तो बात दूसरी है, वो तो फिर कुछ कह भी नहीं सकते उस चीज़ को। लेकिन अपनी तरफ से पूरा ये लेके चलें कि आपको जब फ्रेम खड़ा करना है तो उसके चारों तरफ रेत डाल दें और उस रेत के ऊपर भी आप दीमक तेल डाल के फिर उसको जो है पत्थर से या फिर किसी चीज़ से कवर करना है उस चीज़ से कवर करते हैं। और फ्रेम के बैक साइड पे भी ये पेंट करना है और ये दीमक का तेल लगाना है। और जब आपकी चिनाई हो जाए, ब्रिक वर्क हो जाए, और ब्रिक वर्क होने के जब तक भी आप जो है अपना घर कंप्लीट हो रहा है, आपका इंटीरियर बनना है, उस टाइम भी बीच बीच में इसको जो है फ्रेम को पीछे से इंजेक्ट जो है कराते रहें। इंजेक्शन ले लें या फिर कोई भी ट्रीटमेंट, बहुत सारे आते हैं, मैं आगे आने वाली वीडियो में बताऊँ किस तरह ट्रीटमेंट होते हैं, क्या क्या केमिकल यूज करते हैं लोग। तो वो प्रोफेशनल तरीके हैं बहुत सारे ट्रीटमेंट, दीमक ट्रीटमेंट करने के। तो अगर नहीं प्रोफेशनल के भी वो कॉस्टली पड़ते हैं, सबके कराने के हिसाब से नहीं, सब लोग नहीं करा सकते उस चीज़ को, तो वो चीज़ आप ध्यान रखें। तो यही सब चीज़ें हैं आपको ध्यान रखनी है।